Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Commercial Law का फुल syllabus। ये जो syllabus है B.Com, BBA और C.A Foundation के कोर्सेज को भी कवर करेगा और इसमें हम लोग चैप्टर्स करने जा रहे हैं लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, जिसमें Definition होगी, offer acceptance, consideration, capacity of parties, free consent, legality and contingent contract, performance, discharge of contract, quasi contracts and remedies for breach of contract है। इसके अलावा जो स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, indemnity and guarantee, bailment and pledge, agency, right to information act 2005, consumer protection act 2019 को कवर करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इससे पहले मैं B.Com फर्स्ट सेमेस्टर की फाइनेंशियल अकाउंटिंग का फुल syllabus अपलोड कर चुकी हूँ, तो स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया। अब मैं नया syllabus Commercial Law का शुरू करने जा रही हूँ। Commercial Law शुरू करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि लॉ होता क्या है। तो लॉ वो है जो कि रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बताता है। वो रूल्स एंड रेगुलेशंस कोई अथॉरिटी भी सेट करती है, कई बार हम अपने लिए रूल्स एंड रेगुलेशन खुद सेट करते हैं। पर जब हम लॉ की बात करते हैं तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वो रूल्स एंड रेगुलेशन जो कि अंडर एक्ट 1872 सेट किए गए हैं। अब Commercial Law जो है ये एग्जॉस्टिव नहीं है, it is a part of the general law. General law की एक ब्रांच है जो कि बिजनेस लॉ के नाम से भी जानी जाती है। इसको बिजनेस लॉ या मर्केंटाइल लॉ भी कहा जाता है, ठीक है। अब Commercial Law जो है बिजनेस की टर्म्स में डील करता है, ठीक है। तो हम लोग बिजनेस में क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स करते हैं, ठीक है। हर एक बिजनेस ट्रांजैक्शंस में कॉन्ट्रैक्ट्स की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पे लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। किसके लिए? उन सब फर्म्स के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए, कंपनीज के लिए लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। ये जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है ये फर्स्ट सितंबर 1872 को इनेक्ट हुआ था, ठीक है। ये तो होगी इंट्रोडक्शन कि Commercial Law क्या है। अब Commercial Law में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट, इम्पोर्टेंट टर्म आती है दैट इज कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट क्या है? Contract is an agreement creating and defining obligation between the parties. Contract वो एग्रीमेंट है जो दो पार्टीज के बीच में किया जाता है। पहली पॉइंट तो ये है कि कॉन्ट्रैक्ट हमेशा दो पार्टीज के बीच में होता है और दोनों पार्टीज के क्या ऑब्लिगेशंस है उसको डिफाइन करता है।
ऑब्लाइगेशंस मतलब क्या उनकी देनदारी है। ठीक है, अब जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट के लिए दो कंडीशंस होनी चाहिए। एक तो कॉन्ट्रैक्ट, अ, में एग्रीमेंट होना चाहिए और वो एग्रीमेंट एनफोर्सेबल एट लॉ होना ज़रूरी है। ठीक है, एग्रीमेंट क्या है? तो सबसे पहले एग्रीमेंट क्या है? एग्रीमेंट एक प्रपोजल है। एग्रीमेंट क्या है? It is a proposal when accepted becomes a promise. जब कोई एक पर्सन प्रपोजल रखता है और दूसरा उसे एक्सेप्ट करता है तो वो प्रॉमिस बनता है। उसको हम एग्रीमेंट भी कह सकते हैं, प्रॉमिस भी कह सकते हैं। It is according to section 2 subsection B. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों के लिए सेक्शंस ज़रूरी हैं। ठीक है जी, तो सेक्शंस को आपने साथ-साथ लर्न करना है। अब हुआ क्या कि ए ने अपना घर बेचना है, ए कहता है कि मैं अपना घर बेचना चाहता हूँ, बी कहता है ठीक है मैं तुम्हारा घर खरीदना चाहता हूँ। ए ने प्रपोजल रखा कि मैं अपना घर बेचना चाहता हूँ, बी ने उस प्रपोजल को क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया, तो दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो गया। ठीक है, तो क्या होना चाहिए, दो पार्टीज के बीच में एक पर्सन प्रपोजल रख रहा है और दूसरा उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर रहा है, तो क्या होगा, एग्रीमेंट होगा। पर एग्रीमेंट के लिए दूसरी कंडीशन है कि एग्रीमेंट एनफोर्सेबल एट लॉ होना चाहिए। अगर दोनों पार्टीज के बीच में सोशल एग्रीमेंट होता है तो उसे हम एनफोर्सेबल एट लॉ नहीं कहेंगे। अब सोशल एग्रीमेंट कैसे है? ए बी को डिनर पे इनवाइट करता है, बी उसको एक्सेप्ट करता है। अब दोनों के बीच में क्या हो गया, एग्रीमेंट हो गया। एग-, ये क्या हो गया, एग्रीमेंट हो गया। ठीक है जी, अब ये दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है that is social agreement. Social agreement क्यों है? क्योंकि ए ने बी को डिनर पे इनवाइट किया, मान लो बी जो है बाय चांस नहीं आ सका, किसी कारणवश वो डिनर पे नहीं आया, तो क्या ए बी को स्यू करेगा? ए बी को स्यू नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? Because इन दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है that is a social agreement, that is not enforceable at law. उसे हम लीगली इन्फोर्स नहीं कर सकते। लीगली इन्फोर्स कब होगा? जब दोनों जो, जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें सारे लीगल टर्म्स को एक्सेप्ट किया गया है, लीगल टर्म्स को फॉलो किया गया है। ठीक है, अब इसी तरह एनफोर्सेबल एट लॉ के केस में बहुत इंपॉर्टेंट केस आता है वेलफेयर वर्सेस वेलफेयर का। एक वेलफेयर वर्सेस वेलफेयर का हुआ क्या कि जो मिस्टर वेलफेयर है वो सिलोन में, अ, जो है जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। मिसेस वेलफेयर जो है वो इंग्लैंड में रह जाती है because of ill health, उनकी सेहत ठीक नहीं है, वो वहीं पे रह जाती है। मिस्टर वेलफेयर उसको कहते हैं कि मैं तेरे को हर मंथ थर्टी पाउंड जो है पे किया करूँगा। मिसेस वेलफेयर कहती ठीक है। अब मिस्टर वेलफेयर ने कुछ देर तो उनको ये अमाउंट पे की, कुछ देर के बाद उन्होंने वो अमाउंट पे करनी बंद कर दी।
मिसेस वेलफर ने क्या किया, मिस्टर वेलफर को स्यू कर दिया। यहाँ पे कोर्ट ये कहती है कि मिसेस वेलफर मिस्टर वेलफर को स्यू नहीं कर सकती बिकॉज इन दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था वो सोशल एग्रीमेंट था, that was not enforceable at law. ठीक है, अगर डाइवोर्स के बाद होता लीगली, मतलब मिस्टर वेलफर मिसेस वेलफर को कहते कि I will pay you this amount, और वो ना पे करते तो मिसेस वेलफर उसे स्यू कर सकती थी। अभी उन दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट है वो सोशल एग्रीमेंट है, so she can't sue mister Welfare. तो कहने का मतलब ये है कि एग्रीमेंट होना चाहिए और एग्रीमेंट क्या होना चाहिए, एनफोर्सेबल एट लॉ होना ज़रूरी है। अब जो पहला केस है, ए बी से कहता है कि मैं आपका घर बेचना चाहता हूँ, बी कहता है ठीक है मैं बाय करना चाहता हूँ, खरीदना चाहता हूँ। अब ए कहता है कि मैं ट्वेंटी लाख में बेचना चाहता हूँ, बी कहता है ठीक है मैं ट्वेंटी लाख में खरीद लूँगा। अब दोनों ने जो टर्म्स है, ऑफर भी एक ने ऑफर की दूसरे ने एक्सेप्ट किया, दोनों के बीच कंसिडरेशन हो गया, दोनों ने क्या किया, एग्रीमेंट को साइन भी कर दिया। तो ये क्या हो गया, लीगली इन्फोर्सेबल हो गया। एग्रीमेंट होने के बाद ये लीगली इन्फोर्सेबल, जब वो इलीगली इन्फोर्सेबल हो गया तो वो क्या बन गया, कॉन्ट्रैक्ट बन गया। तो कोई भी एग्रीमेंट तभी कॉन्ट्रैक्ट बनेगा जब वो लीगली एनफोर्सेबिलिटी की सारी कंडीशंस को पूरा करेगा। ठीक है जी, तो नेक्स्ट आ गया अपना क्वेश्चन। अब यहाँ पे आपका इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो क्या सभी एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट है? पहला तो क्वेश्चन बनता है what are the essential elements of a contract. Essential elements कहने का मतलब ये है कि अगर एग्रीमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट बनना है तो उसके लिए कौन-कौन सी कंडीशन होनी चाहिए। ये 15 मार्क का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है ऑल कॉन्ट्रैक्ट्स आर एग्रीमेंट। ठीक है, all contracts are agreement but all agreements are not contract. Agreement are not contract, इसका मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट तो सारे के सारे एग्रीमेंट है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट तभी होगा अगर वो एग्रीमेंट होगा, but all agreements are not contract. और एग्रीमेंट सारे एग्रीमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, सिर्फ वही एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट बनेंगे जो इन इसेंशियल एलिमेंट्स को पूरा करेंगे। तो क्वेश्चंस का आंसर सेम है, इसमें भी आपने इसेंशियल एलिमेंट्स लिखने हैं, पर पहले आपने स्टेटमेंट को थोड़ा एक्सप्लेन करना है फिर उसको लिखना है। तो आंसर दोनों का सेम है। बहुत इंपॉर्टेंट फर्स्ट लेसन का क्वेश्चन है।
हाँ जी, क्वेश्चन में आपने करना क्या है, पहले थोड़ा सा आप कॉन्ट्रैक्ट को एक्सप्लेन करोगे, फिर इसेंशियल एलिमेंट्स। कोई भी एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट तभी बनेगा अगर ये सारे इसेंशियल एलिमेंट्स पूरे होते हैं। ठीक है, फर्स्ट है ऑफर एंड एक्सेप्टेंस। ठीक है, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड, अब वैलिड वर्ड का मतलब क्या है, वैलिड का मतलब है लीगली इन्फोर्सेबल, मीन्स जिसमें हम दूसरी पार्टी को स्यू कर सकते हैं, लीगली इन्फोर्स कर सकते हैं, उसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। अगर हम स्यू ही नहीं कर सकते तो वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा। तो कोई भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट तभी बनेगा अगर एक पर्सन लॉफुल ऑफर कर रहा है और दूसरा पर्सन लॉफुल एक्सेप्टेंस दे रहा है। एक पर्सन ने ऑफर की और दूसरे ने एक्सेप्टेंस दे दी, so there will be agreement, और एग्रीमेंट के आगे कॉन्ट्रैक्ट बनने की पहली कंडीशन है। ठीक है जी, तो ए कह रहा है कि मैंने अपना घर, अ, जो है सेल करना है, बी कहता ठीक है मैंने अप-, आपका घर खरीदना है। अब ए ने ऑफर किया, बी ने उसे एक्सेप्ट किया, तो दोनों के बीच में क्या हुआ, एग्रीमेंट हो गया। ठीक है, अब जो एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है, intention to create legal relationship, उन दोनों पार्टीज की जो इंटेंशन है वो क्या होनी चाहिए, लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करने की होनी चाहिए। The intention of the parties must be to create the legal relationship. अगर उनकी इंटेंशन लीगल रिलेशन क्रिएट करने की नहीं है तो वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप वेलफेयर वर्सेस वेलफेयर का केस कर सकते हो। ठीक है ना, तो इसमें जो उन दोनों पार्टीज की इंटेंशन थी that was not to create legal relationship, that's why वो लीगली इन्फोर्सेबल नहीं था। मिस्टर वेलफेयर ने कोई लीगली, अ, रिलेशन क्रिएट नहीं किया, उन दोनों के बीच में सोशल रिलेशन था, तो जिसकी वजह से मिसेस वेलफेयर मिस्टर वेलफेयर पे केस नहीं कर सकती है। या जो मैं यहाँ पे आप केस भी लिख सकते हो और एग्जाम्पल भी लिख सकते हो कि ए ने बी को डिनर पे इनवाइट किया। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन तीसरे में आप एग्जाम्पल और केस दोनों दे सकते हो। तीसरा है लॉफुल कंसिडरेशन। कोई भी एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट तभी बनेगा अगर उसके बीच में लॉफुल कंसिडरेशन है। लॉफुल कंसिडरेशन मतलब कंसिडरेशन जो है लीगल होना चाहिए। अगर कंसिडरेशन ही लीगल नहीं है तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा।
ठीक है, पहली बात तो कंसिडरेशन होना चाहिए, बट सेकंड पॉइंट है कि वो लाफुल होना चाहिए। ठीक है, ए कह रहा है कि मैंने घर बेचना है, बी कहता है ठीक है मैंने घर खरीदना है। अब ए कहता है कि मैंने ट्वेल्व लाख रुपीस में घर बेचना है, बी कहता है ठीक है मैंने ट्वेल्व लाख में खरीदना है। दोनों के बीच में क्या है, कंसिडरेशन है, और कंसिडरेशन कौन सा है, लाफुल है। ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या होगा, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा। ठीक है, अब ए कहता है हाँ जी लाफुल कंसिडरेशन। अब दोनों पार्टीज के बीच में एग्रीमेंट के साथ कंसिडरेशन का होना ज़रूरी है, और कंसिडरेशन जो है that should be lawful consideration. अगर लाफुल कंसिडरेशन है तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा, अगर लाफुल कंसिडरेशन नहीं है so that will not be a valid contract. अब लाफुल कंसिडरेशन क्या है, पहले तो ए बी से कहता है मैंने अपना घर सेल करना है, ठीक है, कितने का, ट्वेंटी लाख रुपीज़ का। बी कहता ठीक है मैंने आपका घर ट्वेंटी लाख रुपीस में बाय करना है। अब ए जो है हाउस दे रहा है, बी उसके बदले ट्वेंटी लाख दे रहा है, तो यहाँ पे ए का कंसिडरेशन, हाउस का कंसिडरेशन ट्वेंटी लाख रुपीस हो गए, बी के ट्वेंटी लाख का कंसिडरेशन हाउस हो गया। तो कंसिडरेशन मतलब in return, something in return. A घर के बदले क्या ले रहा है, twenty lakh rupees, B twenty lakh के बदले क्या ले रहा है, घर ले रहा है, तो ये हो गया लाफुल कंसिडरेशन। अब अनलॉफुल कंसिडरेशन क्या है, एक्स वाई से कहता है ये ले ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, तूने मुझे, मैं जो मर्जी करूं, ये एक्स वाई पुलिस इंस्पेक्टर से कह रहा है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ले लो, उसके बदले आप मुझे स्यू नहीं करोगे। यहाँ पे नो टू स्यू, किसी को ये कहना कि तू मुझे स्यू नहीं करेगा फॉर इलीगल वर्क, तो ये जो कंसिडरेशन है ये ट्वेंटी थाउजेंड के बदले उससे क्या ले रहा है, अनलॉफुल कंसिडरेशन। तो यहाँ पे जो एग्रीमेंट होगा वो क्या होगा, अनएनफोर्सेबल होगा। तो एनफोर्सेबल होने के लिए ज़रूरी है कि वो लॉफुल होना चाहिए। पॉइंट समझ आ गया, ठीक है। देन फोर्थ पॉइंट है कैपेसिटी ऑफ द पार्टीज। जो दो पार्टीज के बीच में एग्रीमेंट हो रहा है वो कैपेसिटी, कैपेसिटी मतलब कैपेबल टू कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए। कैपेसिटी ऑफ पार्टीज, दोनों पार्टीज की कैपेसिटी होनी चाहिए। अब कैपेसिटी का मतलब क्या है कि दोनों कॉन्ट्रैक्ट करने के काबिल होनी चाहिए। दोनों कॉन्ट्रैक्ट करने के काबिल कब होंगी, जब दोनों पार्टीज मेजर होंगी। मेजर का मतलब है अठारह साल से ज़्यादा उनकी एज होगी और दोनों साउंड माइंड की होंगी। साउंड माइंड का मतलब है कि दोनों जो टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है उनको समझ सकें। ठीक है, अगर एक पार्टी में भी इतनी समझ नहीं है कि वो कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को समझ सके तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होगा। तीसरा, not disqualified by law, law ने उसे डिस्क्वालीफाई नहीं किया।
Not disqualified by law, law ने उसे कॉन्ट्रैक्ट करने से डिस्क्वालीफाई नहीं किया तो वो कैपेबल मानी जाएंगी और उनके द्वारा किया गया कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा, इन्फोर्सेबल होगा। पॉइंट समझ आ गया? दोनों पार्टीज में ये तीनों क्वालिटीज होनी ज़रूरी है, तभी वो क्या मानी जाएंगी, कैपेबल मानी जाएंगी। ए, ठीक है, पी ने क्या किया, किसी माइनर के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, एग्रीमेंट कर लिया। अब जो माइनर है ये क्या है, बिलो 18 इयर्स है। यहाँ पे पी इस पे केस नहीं कर सकता, लीगली इसे स्यू नहीं कर सकता, because he is not capable to do the contract. Point clear. Next point आ गया कि दोनों पार्टीज की जो कंसेंट है वो फ्री होनी चाहिए, फ्री कंसेंट। ठीक है, फ्री कंसेंट, एक तो पॉइंट ये आता है कि फ्री कंसेंट का मतलब मैं आपके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रही हूँ, ठीक है, आप मेरे स्टूडेंट हो, मैं आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रही हूँ, मैं आपसे कहती हूँ कि आपने जो घर बेचना है ना, क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट हो, ठीक है, ट्वेंटी लाख रुपीज़ का घर है, मैं तो टेन लाख रुपीज़ में ही लूँगी। यहाँ पे मैं आप पे क्या कर रही हूँ, एक तरह का दबाव डाल रही हूँ। कौन सा दबाव है? वो दबाव जो अनड्यू है। ड्यू एक तो होता है ना ड्यू, एक होता है अनड्यू। अनड्यू इन्फ्लुएंस कर रही हूँ। आपको है कि हमारा टीचर है, हमने इनके, अ, जो है ओबे करना है, आप मुझे ट्वेंटी लाख रुपीस वाला घर टेन लाख रुपीस में देने को तैयार होते हो, बट इत, यहाँ पे आपकी कंसेंट फ्री नहीं, आप अपनी मर्जी से नहीं करे। क्यों दे रहे हो? Because I, अ, जो है मैंने आपको आपसे कहा है कि बीइंग अ टीचर आप मुझे ये टेन लाख रुपीस में सेल कर दो, तो यहाँ पे आपकी कंसेंट फ्री नहीं है, तो यहाँ पे जो एग्रीमेंट होगा वो अनएनफोर्सेबल होगा। पॉइंट क्लियर। तो इन्फोर्सेबल होने के लिए दोनों पार्टीज की कंसेंट फ्री होनी चाहिए। कंसेंट कब फ्री मानी जाती है? When consent is not caused by, caused by coercion. Coercion होता है किसी को धमकी देना, अगर तूने ये काम नहीं किया तो मैं ऐसे कर दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे थ्रेट आती है, यहाँ पे थ्रेट है, कोर्शियन का मतलब थ्रेट है। अगर आप किसी को थ्रेट करके चीज़ बाय कर रहे हो, सेल कर रहे हो, तो वो भी, अ, not free consent है, ठीक है। या अनड्यू इन्फ्लुएंस, अनड्यू इन्फ्लुएंस जो है टीचर स्टूडेंट का होता है, या डॉक्टर पेशेंट का होता है, या लॉयर क्लाइंट का होता है, या अनड्यू इन्फ्लुएंस, क्योंकि यहाँ पे जो उन पार्टीज का रिलेशन होता है वो ऐसा रिलेशन होता है कि एक पार्टी दूसरी को फोर्स कर सकती है। तीसरा आ गया फ्रॉड। अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट फ्रॉड का है तो वो भी अनएनफोर्सेबल होगा।
देन आ गया मिस रिप्रेजेंटेशन। आप किसी चीज़ को मिस रिप्रेजेंट कर रहे हो, ठीक है ना। किसी पर्सन ने कहा हमारी कंपनी में सुपरस्टार जो है वो डायरेक्टर है, एक्चुअली वो है नहीं, तो आप क्या कर रहे हो, मिस रिप्रेजेंट कर रहे हो। तो यहाँ पे जो एग्रीमेंट होगा वो भी वॉइड होगा, वैलिड नहीं होगा। या बाय मिस्टेक कोई एग्रीमेंट होता है तो वो भी वैलिड नहीं होता है, ठीक है। ये जितने भी पॉइंट्स हैं इन सब पे एक एक चैप्टर बना है, हम लोग Chapter wise और ज़्यादा। पी उससे कह रहा है कि मैं आपको टू लाख रुपीस एक्स्ट्रा दूंगा और ये जो घर है मैं स्मगलिंग के लिए यूज़ करूंगा। यहाँ पे जो उसका पर्पस है दैट इज़ नॉट लीगल। जब उसका पर्पस लीगल नहीं है तो फिर एग्रीमेंट भी लीगल नहीं होगा, वैलिड नहीं होगा, ठीक है जी। नेक्स्ट आ गया certainty of meaning. Certainty of meaning, जो जिसके लिए हम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, एग्रीमेंट कर रहे हैं, वहाँ पे सर्टनटी होनी चाहिए। सर्टनटी मतलब निश्चित अमाउंट होनी चाहिए, ठीक है जी। जैसे ए बी से कह रहा है कि मैंने आपसे जो लॉरी बाय करनी है वो मैंने हाई परचेज पे बाय करनी है। बी कहता है ठीक है आप हाई परचेज पे खरीद लो, बट जो हाई परचेज की टर्म्स है उनको फिक्स ही नहीं किया। जब उनको फिक्स ही नहीं किया तो उस केस में जो एग्रीमेंट होगा वो वैलिड नहीं होगा। कल को ए नहीं देता आपकी हाई परचेज की इंस्टॉलमेंट नहीं पे करता तो बी उसको स्यू नहीं करेगा, बिकॉज टर्म्स तो आपने क्लियर नहीं किए हैं। तो टर्म्स को क्लियर करना ज़रूरी है। या यहाँ पे एग्जांपल ले सकते हैं, एक्स वाई को कहता है कि मेरे को ऑयल सेंड कर दो, hundred tons of oil send कर दो, हंड्रेड टन्स ऑफ ऑयल, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो बताया नहीं कितने हंड्रेड टन्स ऑयल सेंड करना है, तो यहाँ पे भी सर्टनटी नहीं है। अगर सर्टनटी नहीं होगी तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड नहीं होगा, ठीक है जी। पॉसिबिलिटी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, जो आप कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहे हो वो कॉन्ट्रैक्ट पॉसिबल भी तो हो। पॉसिबिलिटी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, अगर वो कंप्लीट करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, ठीक है जी। तो ए बी से कह रहा है कि मैं तेरे लिए तारे तोड़ के लाऊंगा। अब तारे तोड़ के लाना दैट इज नॉट पॉसिबल, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है ना, यह कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं हो सकता, बट यहाँ पे मैं टर्म्स बता रही हूँ कि पॉसिबल कौन सी, इम्पॉसिबल कौन सी है। अब तारे तोड़ के लाना जो है दैट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो कुछ ऐसा कहना जो कि पॉसिबल ही नहीं है तो वो माना जाएगा impossible. Impossible agreements are not valid, ठीक है जी।
पॉइंट क्लियर है? जो चीज़ प्रोड्यूस ही नहीं हो रही इंडिया में, वो आप कह रहे हो कि मैं आपको सेल करूँगा। जो चीज़ यहाँ पे प्रोड्यूस ही नहीं हो रही तो उसको आप कैसे सेल कर सकते हो? ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो इम्पॉसिबल पॉइंट है वहाँ पे अगर कोई एग्रीमेंट होता है तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। Not declare to be void, not declared to be void. जो हम एग्रीमेंट करने जा रहे हैं ऑलरेडी वो वॉइड डिक्लेयर हो चुका है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड नहीं होगा। Agreement all the conditions valid must have been, must not have been expressly declare to be void. अगर पहले ही वो वॉइड डिक्लेयर हो चुका है तो फिर एग्रीमेंट के बाद जो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा वो वैलिड कैसे होगा। इसके अलावा कोई भी एग्रीमेंट तभी कॉन्ट्रैक्ट होगा अगर सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी होंगी। लीगल फॉर्मेलिटीज़ क्या है कि जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो जो एग्रीमेंट है, अभी वो एग्रीमेंट है, जब सारी कंडीशंस पूरी होंगी तो वो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। एग्रीमेंट जो है वो स्टैम्प पेपर पे होना चाहिए, है ना, उस पे डेट मेंशन होनी चाहिए, दोनों पार्टीज़ के सिग्नेचर्स होने चाहिए। तो ऐसी लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी होंगी तो ही एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। ठीक है, तो आज हमने एक ही क्वेश्चन किया, 15 मार्क्स का लेंथी क्वेश्चन किया है, तो आप लोगों ने साथ-साथ करना है। हम लोग आपका अच्छा रिस्पॉन्स होगा तो मैं भी इसको और अच्छे से करूँगी। ठीक है जी, तो video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फर्स्ट टाइम video देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करें। Thank you.